तो फाइनली ढूंढ लिया आपने? हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा बारह हिंदी नैतिक शिक्षा हरियाणा बोर्ड की किताब है आपकी, और पाठ नंबर तीन को आज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। पाठ का नाम है सूक्ति सौरभ, यानी कि बोल सकते हो अच्छी युक्तियां, अच्छी बातें जो आपको सीखनी चाहिए वो इस पाठ के अंदर हमें जानने को मिलने वाली हैं। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। वीडियो को शुरू करने से पहले आपको बता देता हूं, आपको जो है ये बुक नैतिक शिक्षा इस कंप्लीट बुक का सोल्यूशन मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको हर एक चैप्टर के एक्सप्लेनेशन, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, एमसीक्यू, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो भी रिक्वायर्ड रहेगा एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, वो सारी चीज़ें आपको इसी चैनल पे मिलने वाली हैं। और एक प्लेलिस्ट के अंदर ये कंप्लीट बुक आपको मिल जाएगी, तो प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और उसके साथ ही सारा कंटेंट जो है आपको लिखा हुआ भी मिलेगा, तो वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, चेकआउट कर लेना या फिर गूगल पे भी सर्च कर सकते हो C C L chapter dot com. चलो अब शुरू करते हैं चैप्टर को। अब यहाँ पे जो उक्तियां हैं, जो बातें हैं, वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक मतलब बोल सकते हो एक किताब से, एक उपनिषद से या फिर एक ग्रंथ से उठा के लेके आए गए हैं। यहाँ पे अलग-अलग ग्रंथों से अलग-अलग लोगों की जो बातें हैं यहाँ पे डिस्क्राइब करी गई हैं। चलो समझते हैं चैप्टर को। सूक्ति का सामान्य अर्थ है अच्छी उक्ति, यानी कि ये दो शब्दों से मिलके बना हुआ ये चीज जो है ना, सुउक्ति। सु का मतलब होता है सुंदर या अच्छी, और उक्ति का मतलब उक्ति, ठीक है। सुंदर अच्छी उक्ति यानी कि वे उक्तियां, वे बातें कह सकते हो जो मनुष्य को जीवन में अच्छा बनने या अच्छा करने के लिए प्रेरित करती है। मतलब बोल सकते हो कि सभी का, सभी की भलाई के लिए आपको काम करना चाहिए, वो चीज़ों के लिए ये चीज़, ये बातें जो है आपको प्रेरित करती हैं। सूक्तियां साहित्य का उत्कृष्ट रूप हैं, चाहे वे किसी भी भाषा की हो या फिर किसी भी धर्म की हो। मतलब अच्छी बातें तो अच्छी बातें ही होती है ना। अब वो कोई अपने हिसाब से कोई कह रहा है, कोई धर्म या जाति, वो ये बात यहाँ मायने नहीं रखती। बात मायने रखती है कि उस बंदे ने, जिसने भी या फिर किसी भी व्यक्ति ने जो बात कही है वो कितनी महत्वपूर्ण है और क्या वो लाभकारी है, किसी का फायदा हो रहा है उस बात से। सार रूप में जो है सूक्तियों की प्रतिष्ठा चिरकाल से चली आ रही है। ये भी एक काल हुआ करता था प्राचीन काल के अंदर जो है, जैसे इतिहास के अंदर इतिहास को बहुत सारे हिस्सों में बांटा गया है, कालों के अंदर बांटा गया है। जैसे कि अभी वर्तमान काल कहते हैं, भूतकाल, वैसे एक काल है ये भी एक, मतलब प्राचीन काल के प्राचीन जो इतिहास था ना हमारा, उसको बहुत सारे टुकड़ों में बांट दिया कि इस टाइम से इस टाइम तक किताबें लिखी गई, इस टाइम से इस टाइम तक मारकाटी चली गई, लोगों की हत्याएं हुई, इस टाइम से इस टाइम तक में जो है लोगों ने संघर्ष बहुत करे। तो वो अलग अलग काल उस हिसाब से बांटे गए हैं और उन्हीं में से है ये भी एक चिरकाल। तो मतलब बोल सकते हो बहुत प्राचीन काल से ही चली आ रही है एक तरीके से, शताब्दियों से चली आ रही मानव अनुभव और गंभीर चिंतन के सूत्र के रूप में ये सूक्तियां मानव जीवन को अपनी अमृतमयी वाणी से प्रेरित कर उनकी जीवन दृष्टि को निर्मल कर देती है, यानी कि उनके जीवन को बेहतर बनाती है ये बातें जो हम पढ़ेंगे इसके बाद में।
सूक्तियां गागर में सागर भर देती है, यानी गागर में सागर का मत, भरने का मतलब है कि खुशियां भर देती है, कह सकते हो एक तरीके से, मतलब उस इंसान की वैल्यू को बढ़ा देती है वो, जिनका दिग्दर्शन आगे दी जा रही सूक्तियों से सहज में हो जाता है। हम आगे पढ़ेंगे, जो ये जो पहरे से हैं छोटे छोटे से, इनको पढ़ेंगे। अब मैंने शब्दार्थ नहीं दिए हैं और उसका सिर्फ एक ही लॉजिक है, क्योंकि एग्जाम में व्याख्या करनी नहीं आएगी आपके। तो एग्जाम में क्या आएगा, यहाँ पे जो बातें हैं एग्जाम में जो आएंगी इन लाइनों में से आएंगी, संस्कृत नहीं पूछने वाले वहाँ पे। सो इसीलिए मैंने शब्दार्थ नहीं लिखे, जहाँ पे रिक्वायर्ड है वहाँ पे मैं प्रोवाइड करा दूंगा डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन बिल्कुल आपको। चलो अब शुरू करते हैं इनको। ये है हमारा चैप्टर सही मायनों में यहाँ से शुरू होता है। तो पहली जो सूक्ति है वो है मातृ है त्रिष्ठम प्रागणा है। तो ये जो है अथर्ववेद से ही ली गई है, आठवां श्लोक अध्याय, ये मेरे को नहीं पता क्या है, बट जो भी है किताब की एक लोकेशन होती है। जैसे आपकी किताब में पाठ नंबर पाँच और उसके अंदर जो है पेज नंबर बारह ऐसे दिया होता है ना, कि आपको पता लग जाएगा। अब मैंने आपको बता दिया कि आपका पाठ नंबर है पाँच और आपकी जो है पेज नंबर क्या है, मान लो बारह पेज नंबर आपका, ठीक है। तो अब ये जो है ना, इसको ऐसे दिखाया जाता है, इससे हमें पता लग जाता है कि इस पेज पे जाना है, इस पार्ट में जाना है, इस पेज में जाना है। वैसे ही होता है ग्रंथों के अंदर प्राचीन काल में जो है उनके भी चैप्टर्स बने हुए थे अलग-अलग, तो ये वही चीज़ है, श्लोक अध्याय और उनके हिस्से जो है यहाँ पे ऐसे बता रखा है कि हमें, ताकि वो ढूंढने में दिक्कत ना हो, ये लाइन ढूंढने में दिक्कत ना हो, ठीक है। तो इसलिए ये एड्रेस यहाँ पे दिया होता है। जब काउंटिंग देखो ना आप किसी के पीछे तो समझ जाना ऐसा कुछ कर रखा है, उनका एड्रेस दे रखा है बाकायदा कि अगर आपको अथर्ववेद उठा के अगर उस लोकेशन को जाके देखते हो तो आपको एग्जैक्टली पता लग जाए ये लाइन कहाँ पे लिखी हुई है। एक जीपीएस होता है, किताब का जीपीएस। चलो देखते हैं, समझते हैं, ये तो बेसिक सी बात है, पता भी हो गया आपको, बट यहाँ पे मेन बात है जो हमें सीखनी है, जो सुउक्तियाँ सीखनी है हमको। मातृ है, त्रिष्ठ है, परागणा है। अब यहाँ पे क्या कहा गया है, हे मनुष्य, मनुष्यों को संबोधित करते हुए ये बात कही गई है, इस संसार में कर्म से विमुख होकर मत रहो। हे मानव, उदार बनकर सम्मान के साथ जीवन यापन करो। यानी कि यहाँ पे क्या बात हो रही है, कर्म का मतलब होता है हमारा कार्य है, तो इसमें बात हो रही है कि इस संसार में कर्म से विमुख होकर मत रहो। कर्म से मतलब अपने कार्य जो आपको करने हैं उनसे दूर मत भागो, उनसे पीछा, उनसे मुंह मत मोड़ो तुम। हे मनुष्य, उदार बनकर सम्मान के साथ जीवन यापन करो। तुम भले इंसान बनो, अच्छे इंसान बनो और सम्मान से अपने जीवन को जी लो, अपने कार्य को करते हुए, अपने कार्यों से मुंह मत जो है घुमा लो आप यहाँ पे। चलो आगे बढ़ते हैं। अगले वाला जो पहरा है, सप्तऋष्य है प्रतिहिता है शरीरे, ये यजुर्वेद से लिया गया है, चौंतीसवां अध्याय पचपनवां श्लोक कुछ होगा। तो चलो देखते हैं इसका मतलब क्या है। मानव शरीर में सात ऋषि विद्यमान होते हैं। ऋषियों को समझते हो ना, बहुत ऐसे माना जाता है पवित्र व्यक्ति है वो, हिंदू धर्म के अंदर जो है ऋषियों को ऐसा माना जाता है। अब यहाँ पे वही बात बता रखी है कि हमारे शरीर जो है उसके अंदर सात ऋषि माने जाते हैं, विद्यमान है। अब ये सात ऋषि ऋषि कोई आत्माएं हमारे शरीर के अंदर अलग से नहीं है एक्स्ट्रा, ये हमारी जो शरीर के अंदर जो बोल सकते हो अलग अलग प्रक्रियाएं हैं, जो अंग है उनको यहाँ पे ऋषि बताया गया है। तो ऐसे सात ऋषि विद्यमान हमारे शरीर के अंदर होते हैं, यानी कि हमारा शरीर कह सकते हो कि यज्ञशाला है और यह ऋषियों का आश्रम है। हम अपनी आंखों से अच्छा देखें, कानों से अच्छा सुने, नाक से जो है ओम का जप करें। ओम में ऐसे होता है ना जैसे नाक में से आवाज आती है ओम, तो आपने करा होगा ये, तो आपको पता है। अब मुख से अभद्र वचन ना बोले, यानी कि गाली गलोच ना करे। मन से शिव संकल्प करे, यानी कि आपने जो भी काम करना है शिव का संकल्प लेते हुए वो काम करे। बुद्धि से दृढ़ निश्चय करे। अब ये सारे काम जो है अगर आप ये अच्छे करते हो, मतलब आपके हिसाब से क्या होता है अच्छा काम, अच्छा इंसान क्या होता है बेसिकली वही व्यक्ति जो किसी का दूसरे का बुरा ना सोचे और बुरा ना करे, बेसिकली वही तो होता है। तो वही बात यहाँ पे की गई है कि आपके अंदर जो ऋषि है, आँख, नाक, कान, शरीर, जो इच्छाएं हैं, सारे जो ऋषि हैं ना, वो ऋषियों को आप अच्छा खाना दो, अच्छी चीज़ें प्रोवाइड कराओ, तो आपका जो सारे ऋषि है वो यज्ञशाला है वो आपकी पवित्र हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी, यानी कि आप अच्छे इंसान बन जाओगे। इस प्रकार हमें हम जो है इसे ऋषियों का आश्रम बना सकते हैं अगर हम अच्छा अच्छा इनको देते रहे तो। अभद्र दर्शन से, बुरा सुनने से, विषय वासना की गंध लेने से, अंडा खाने से, मांस शराब के सेवन से यह शरीर नष्ट हो जाता है। तो ये माना जाता है। अब ये हिंदू धर्म के हिसाब से, क्योंकि ये ग्रंथ व्रंथ जो है हिंदुओं ने बना रखे हैं ना, तो हिंदू ब्राह्मणों ने वगैरह ने, तो इस वजह से जो है यहाँ पे ऐसी बातें करी गई हैं। अब आप इस चीज़ से समझ सकते हो। अब कहीं ना कहीं ये पर्सपेक्टिव बढ़िया भी है कि आपको अच्छा करना चाहिए, क्योंकि आपका जीवन जो है यहाँ पे कोई ज़्यादा मायने नहीं रखता। अगर आप मर भी जाते हो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मैटर क्या होता है, आप अगर जिंदा हो, आप किसी का फ़ायदा कर रहे हो, आप किसी की भलाई कर रहे हो, तो कितने सारे लोग आपको याद रखेंगे। फिर फ़र्क पड़ता है अगर आप कहीं जाते हो या गुम हो जाते हो, आपका शरीर आपसे दूर हो जाता है, उसके बाद भी फ़र्क पड़ता है। लेकिन अगर आप अच्छा नहीं हो, अच्छे इंसान नहीं हो, तो फ़र्क नहीं पड़ता उस चीज़ का। तो बेसिकली हमको क्या करना है, अच्छा इंसान बनने की कोशिश करनी है। अगला पहरा है ऋषि है सयो मनुर्हति। तो यहाँ पे ये ऋग्वेद से लिया गया है, ऋ का मतलब होता है ऋग्वेद में है, ये कुछ एड्रेस है उसका। तो यहाँ पे क्या कहा गया है, मनुष्यों के हितकारी को ऋषि कहते हैं। यानी कि ये पूछ सकते हैं ऋषि किसे कहते हैं, ऋग्वेद के अनुसार ऋषि किसे कहते हैं, मनुष्यों के हितकारी को। हितकारी होता है भलाई सोचने वाला, जो इंसानों की भलाई सोचता है उसी को हम ऋषि कहते हैं। अर्थात ऋषि कौन है, किसी ने कहा मंत्र दृष्टा को ऋषि कहते हैं, किसी ने कहा तत्व दृष्टा को ऋषि कहते हैं, परंतु वेदों ने कहा, ये व्यक्तियों की राय दिखा रखे हैं यहाँ पे तो, लेकिन वेद क्या कहते हैं, ऋषि वह मा वह है जो मानव कल्याण के लिए शुभ चिंतन करे, यानी कि मानव कल्याण के बारे में सोचे। तो बेसिकली ऋषि का मतलब समझ गए ना, ऋषि कौन है, जो मनुष्य का हित चाहता हो, इंसानियत की भलाई चाहता हो, उसे ऋषि कहते हैं हम। चलो अगला पहरा देखते हैं। अपर्ती तो जयति स धनानी।
ऋग्वेद से लिया गया है, ये उसका जीपीएस है। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, इसकी व्याख्या समझते हैं। पीछे पग न हटाने वाला ही धनों को जीतता है। ये मतलब लाइनें मैंने बहुत सारी पढ़ी हैं, अच्छी सूक्तियाँ भी पढ़ी हैं, बाकी किताबों में भी आई हुई हैं, बहुत सारी जगह पे वैसे भी पढ़ी हैं, बट ये वाली जो लाइन है ना भाई, मतलब दिल को छू गई भाई, मजा आ गया। देखो इसको समझाता हूँ मैं आपको, पहले एक बार इसको एक्सप्लेन करता हूँ फिर समझाता हूँ। देखो, पीछे पग न हटाने वाला ही धनों को जीतता है, अर्थात जो मनुष्य संकल्प के धनी होते हैं, जिनके पास संकल्प अच्छा है, उससे अमीर है संकल्प से, वे जीवन में आगे बढ़कर पीछे नहीं हटते। ऐसे मनुष्य ही ऐश्वर्यवान होते हैं। ऐश्वर्यवान का मतलब है कि धन संपत्ति जो भी सुख सुविधाएं उनको चाहिए होती है वो सारी उनको प्राप्त हो जाती हैं। जिनमें उद्योग करने की शक्ति होती है, धैर्य और उत्साह होता है, सारे सौभाग्य व ऐश्वर्य उनके चरणों में लौटते हैं, यानी कि उनके पास आ जाते हैं, उनके चरणों में पड़े रहते हैं वो। अब यहाँ पे बेसिकली मतलब क्या है इस लाइन का पूरी का, देखो आपको कोई काम करना है, ठीक है, कोई भी काम हो सकता है आपका। आपने डिसाइड करा कि मेरे को जो है पढ़ना है और अब की बार फर्स्ट आना है, जैसे फर्स्ट के लिए कंपटीशन रहेगा, लेकिन फिर भी भाई आपने डिसाइड करा, आप जो है उसके लिए काम कर रहे हो, लगातार काम कर रहे हो। अब एक टाइम आ चुका है जब आपको लग रहा है कि ये मेरे से अब नहीं हो पाएगा, और उस दौरान भी आप उसको करे जा रहे हो, करे जा रहे हो, तो वही बात है यहाँ पे, वो बात का गहरी बात है, ये काफ़ी डिटेल में है, समझने की कोशिश करना। पीछे पगना हटाने वाला, आपको पता है वो अचीव कर सकते हो तो, लेकिन होता क्या भाई, मन नहीं कर रहा यार, क्या करेंगे पढ़ के यार, जिंदगी वैसे ही टाइम पास कर लेते हैं यार, कुछ नहीं, रेडी तो लगा ही लेंगे। ऐसे जो ख्यालात हैं, उल्टे पुल्टे ख्यालात तो घुसेड़ लेते हैं हम इजीली शरीर में। अब होता क्या है, हम अपने पैर पीछे हटाने लगते हैं, भले हमको पता है कि हाँ भैया तुम तुमको बस इतनी सी ये मेहनत करनी है और तुम्हारी लाइफ अच्छी हो जाएगी। तुम्हारे मान लो एक और पर्सपेक्टिव से दिखाता हूँ सिंपल तरीके से थोड़ा सा। अब मान लो आपको एक नौकरी चाहिए, नौकरी सबको चाहिए, नौकरी के लिए पढ़ रहे हो, ऐसे तो फालतू फंड में कोई नहीं पढ़ता। आपकी एक्सपेक्टेंसी है कि मेरे को पचास हज़ार की बजाय पाँच लाख की नौकरी चाहिए। कितने की? पाँच लाख की। पचास की हर जगह मिलती है, आपको पाँच लाख की चाहिए। अब आपने मन में सोचा, आपको पता लगा यार पचास पचास हज़ार की नौकरी तो हर जगह मिल जाएगी, पाँच लाख की नौकरी नहीं मिलती। मिलती है लेकिन बहुत लिमिटेड है, मतलब कि आपको या तो बड़ा इंजीनियर बनना पड़ेगा, बड़ा जो है डॉक्टर बनना पड़ेगा, बड़ा जो है कोई यूट्यूबर बनना पड़ेगा, बड़ा कोई जो है कोड डेवलपर बनना पड़ेगा, कुछ भी, या फिर आपको कोई एक कंपनी बनानी पड़ेगी बेसिकली, तब जाके आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये करना पड़ेगा। ठीक है, अब आपने कोई डिसाइड कर लिया, मान लो आपने एक कंपनी चलाने का डिसाइड करा, अब आप क्या हुआ, स्टार्टिंग में स्ट्रगल होते हैं, बहुत सारे स्ट्रगल होते हैं, तो उसी दौरान बहुत सारे लोग, लगभग 99% लोग धंधा बंद करके चले जाते हैं कि भाई ये धंधा हमारे लिए नहीं बना, जबकि एक्चुअल में जो है धंधा को वो चला सकता था, उसके अंदर पोटेंशियल था, लेकिन उसने अपने पैर पीछे हटा लिए, तो अब ये अमीर नहीं बनेगा। तो यही बात यहाँ पे कही गई है कि पीछे पैर ना हटाने वाला ही धनों को जीतता है। अब जिस बंदे ने ये स्ट्रगलिंग फेज, अपना स्टार्टिंग का स्ट्रगलिंग फेज जो है खत्म कर दिया है, अब उसके जीवन में जो एक परसेंट बचे, एक का भी पता लगे कि बहुत कम, मतलब बहुत कम चांसेस होते हैं जिनके बेसिकली, तो वो लोग जो है उस संकल्प से नहीं हटते और वो अपने जीवन में जो है उसको अचीव कर लेते, जो उनको प्राप्त करना था। पाँच लाख की तनख्वाह लेनी थी महीने की, उनको अचीव हो चुकी है, वो अब खुश हैं। तो वही बात है। और उसके बाद क्या होता है, अगर आपको मिल गया वो चीज़ जो आपको सोच रहे थे, तो धैर्य और उत्साह होता है जिसके अंदर वो सारी शक्ति होती है, सारे सौभाग्य और ऐश्वर्य उसके चरणों में लौटते हैं। यानी कि सारे, अब धन आ गया, धन से कुछ भी खरीद लो भैया, तो सुख सुविधाएं जो है वो आपके पास आने लग जाएंगी अपने आप ही। जबकि जो निन्यानवे परसेंट फेल हो गए हैं वो उसी रास्ते में है और वो उम्मीद कर रहे हैं कि अब भी मेरे को सौभाग्य मिलेगा, सुख सुविधाएं मिलेंगी, ऐश्वर्य मिलेगा, तो ऐसा जो है वो सोच ही रहे हैं, जबकि आपने एक्चुअल में वो अचीव कर लिया है। मतलब बहुत डीपली बात है, बट समझने की कोशिश करना ये चीज़। मतलब बेसिकली आपको जो है अपने टारगेट के लिए जो भी आप लाइफ में अचीव करना चाहते हो उसके लिए मेहनत लगातार करते रहो। बट हाँ, पता होना चाहिए कि उसके बाद क्या होगा आपका। ऐसा नहीं है कि आंख बंद करके लग रहे हो, आपको आपका टारगेट है, ठीक है भैया टारगेट है मेरा, लेकिन ये टारगेट जिस काम को आप कर रहे हो वो टारगेट, वो काम आपको ये चीज़ नहीं दे सकता, ठीक है। अब तो उसको समझो पहले कि वो दे कितना सकता है, उसका अंदर पोटेंशियल कितना। अगर आपको पाँच लाख रुपए मान लो बनाने हैं महीने के सैलरी के तौर पे, तो आपको कितने कमाने होंगे, आपने आपको जो धंधा चलाना है वो एटलीस्ट कितने का होना चाहिए। आपको उम्मीद होनी चाहिए कि बीस से जो है पचास लाख रुपए जो है वो महीने का दे पाए, ऐसा धंधा चाहिए, तभी आप कम से कम पाँच लाख निकाल लोगे उसमें से आराम से, कोई बिना दिक्कत के। लेकिन अगर आपने धंधा ऐसा चुन लिया कि पचास हजार वो मैक्सिमम ही दे सकता है महीने का, तो भाई फिर आप क्या कर लोगे, फिर पाँच लाख की एक्सपेक्टेंसी वेस्ट है वहां पे। वहां पे आपको पैर पीछे हटाने पड़ेंगे, क्योंकि भाई धंधा गलत गलत धंधे में कदम रख रहे हो। तो ऐसी चीजें जो है मायने रखती है। बट हाँ, ये बहुत सॉलिड लाइन है और बहुत सारी जगहों पे आपको ये चीज सुनने को मिलती रहेंगी कि मैंने जो है काफी स्टार्टिंग में स्ट्रगल किया और उसके बाद मेरे को ये सक्सेस आई है। तो वो स्टार्टिंग में पैर आपको पीछे नहीं हटाने चाहिए, ठीक है। चलो, बहुत डिटेल बात थी इसलिए मैंने इतनी डीपली इसको एक्सप्लेन भी कर दिया आपको। चलो आगे बढ़ते हैं। मुसीबतें टूट पड़े, हाल बेहाल हो जाए, जो, तो भी जो लोग निश्चय से नहीं डिगते और धीरज रखकर चलते हैं वे ही सच्चे धैर्यशाली होते हैं, उनके पास ही सच्चा धैर्य होता है। कुरान के अंदर ये बात कही गई है, कुरान शरीफ में। अब यहाँ पे ये बात जो है ऊपर वाला जो पहरा हम पढ़ के आए हैं अभी, उसमें और इसमें क्या फर्क है? आप बोलो भाई कुछ फर्क नहीं है, सेम टू सेम तो है। मतलब स्टार्टिंग में मैं जो बता रहा था, स्टार्टिंग में बहुत दिक्कतें आती हैं, हाल बेहाल हो जाते हैं। जो लोग उस कंडीशन के बावजूद भी अपना निश्चय टारगेट लेके बैठे हुए हैं कि नहीं हमको तो करना है तो करना है, तो उससे नहीं डिगते, धीरज रखकर चलते हैं, वो अपना कार्य बढ़ाते रहते हैं आगे, धीरे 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 बढ़ता रहता है। वही सच्चे धैर्यशाली होते हैं, उन्हीं के पास धैर्य होता है, उन्हीं के पास धन होता है, ऐश्वर्य, सब कुछ उन्हीं के पास आने लग जाता है अपने आप, ठीक है। ये बात दोनों जो पैरे हैं ऑलमोस्ट सिमिलर है हमारे। चलो आगे बढ़ते हैं अगले वाले पे।
अकर्तव्यम न कर्तव्यम प्राणे कंठ गतेरपि कर्तव्यमेव कर्तव्यम प्राणे कंठ गतेरपि। अब यहाँ पे ये बात क्या कही गई है, जो कार्य करने योग्य नहीं है, ये बात समझो आप, जो कार्य करने योग्य नहीं है मतलब अच्छा कार्य नहीं है बेसिकली, उसे प्राणों का संकट होने पर भी नहीं करना चाहिए। कोई बोलता है कि भैया चलो जाके उसका कत्ल करके आ जाओ, आपको पता है ये कार्य अच्छा नहीं है, लेकिन आप जो है आपको डरा रहा है, धमका रहा है, तब भी आपको वो कार्य नहीं करना चाहिए। जो करने योग्य है उसे प्राण देकर भी करना चाहिए। जो आपको पता है कि लोगों की भलाई के लिए ये फायदा किसी को पहुंचने वाला है, तो आपको जो है भले ही आपको प्राण त्यागने पड़ जाए, लेकिन आपको वो कार्य अवश्य पूर्ण करना चाहिए। महात्मा बुद्ध ने भी कहा है कि जो कर्तव्य को छोड़कर अकर्तव्य करते हैं, यानी कि अच्छे कार्य को छोड़कर गलत सलत काम करते हैं, उनका चरित्र मलिन से मलिनतर हो जाता है, यानी कि बद से बदतर हो जाता है। इसीलिए हमें अपने जीवन में करने योग्य कार्यों को अवश्य करना चाहिए, हमें जरूर से वो काम करने चाहिए जिससे किसी को फायदा पहुंचता हो। अभी आप लोग सोच रहे होगे, देखो भाई मैं यूट्यूब पे वीडियो डाल रहा हूँ, आप में से कुछ बोलते हो भाई बढ़िया वीडियो है, कुछ बोलते हैं भाई मज़ा नहीं आ रहा, कुछ बोलते हैं बेकार सी बना रखी है। बट हाँ एक्चुअली मेरे को पता है, ठीक है मैं धन के लिए काम कर रहा हूँ, आपको भी पता है सबको भाई काम करना है तो धन चाहिए। अब मेरे कितने आ रहे हैं, मतलब लगभग पाँच हज़ार रुपये महीने के। क्या मेरे से मेरा इससे सर्वाइवल हो जाएगा? नहीं होने वाला। फिर भी मैं खुश हूँ, मैं कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि मेरे को पता है इन फ्यूचर हो सकता है बेटर हो जाए। अब पोटेंशियल है, अब हमने देखा हुआ है, मैंने देखा हुआ है, आप हो सकता है आपने नहीं देखी हो वो चीज़, बट पोटेंशियल है तो हम काम कर रहे हैं। अगर पोटेंशियल नहीं है तो हमें भी पैर पीछे हटाने पड़ते। तो यहाँ पे हमें पता है हमें जो चीज़ चाहिए वो यहीं से मिलने वाली है, तो हम अपने काम पे लगे हुए हैं। और दूसरी बात, अब काम तो और भी होते हैं और तरीके के, यूट्यूबर तो भाई कुछ भी कर सकता है पैसा कमाने के लिए, लेकिन मैं नहीं कर रहा। यहाँ पे एक्चुअली क्या है, यहाँ पे आपको जो है वैल्यू ऐड ऑन हो रही है, इसी वजह से मैं इस काम को कर रहा हूँ। दूसरे काम यूट्यूब पे तो और भी काम थे मेरे, बट मैं इसी काम को कर रहा हूँ क्योंकि इससे आपको फायदा हो रहा है उस चीज़ का। सो यार सपोर्ट करते रहो, तुम बिल्कुल फिर भी सब्सक्राइब नहीं करते मेरे को पता है, चलो कोई ना। देखो ये बात यहाँ पे कही गई है कि जो अच्छा कार्य है उसको करते रहो, भले ही जो है बेकार कार्य है उसको छोड़ दो, तुम्हें कितना ही खतरा डरा दे फिर भी आपको वो काम नहीं करने चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगली लाइन पे। कृते च प्रति कर्तव्य में धर्म सनातन है। जो उपकार करे, उपकार का मतलब होता है जो आपका फायदा करे, उसका प्रत्युपकार अवश्य करना चाहिए, उसकी भलाई अवश्य आपको करनी चाहिए। मतलब आपको आपकी किसी ने मदद कर दी है तो आपको भी कोशिश करनी चाहिए कि उसकी भी थोड़ी सी मदद हो जाए। यही सनातन और पुरातन धर्म है, यानी कि यही बेसिकली कहे तो हिंदू धर्म के अंदर ये बात कही गई है। अर्थात उपकार मानव जीवन में श्रेष्ठ कर्म है। उपकार अगर आप करते हो, किसी की मदद करते हो, वो सबसे बड़ा कर्म माना जाता है, सबसे महत्वपूर्ण कार्य माना जाता है आपके जीवन का। ईश्वर का नाम लेना, नीति धर्मानुसार चलना, सबसे प्रेम करना, सभी के लिए हित का चिंतन करना, सभी की मदद करना, इसे ही परमार्थ कहा जाता है, परम अर्थ कहा जाता है। भगवान बेसिकली वो व्यक्ति होता है जो लोगों की मदद करता है, लोगों का, लोगों को बोल सकते हैं उनकी ज़िंदगी में कुछ ऐड ऑन करता है, उनको खुश करता है, मदद करता है, अपने कार्य से नहीं डिगता, तो वो ही इंसान अच्छा सच्चा भगवान का भगत हो सकता है, अच्छा इंसान हो सकता है। और ऐसे कार्य करने वालों का कभी अपकार नहीं करना चाहिए, उनकी बेइज्जती नहीं करनी चाहिए कि तुम क्यों कर रहे हो ये चीज़। आप नहीं कर रहे हो कोई बात नहीं, वो कर रहा है तो उसको करते रहने दो भाई, उसको जानबूझ के जाके मत टोको कि तू क्यों कर रहा है, ये तो बेकार चीज़ है, ये नहीं करनी चाहिए तेरे को, बंद कर इस धंधे को। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आपको पता है जबकि कि ये काम वो जो कर रहा है वो अच्छा कार्य है, किसी की मदद हो रही है वहाँ पे। चलो अगला, अगले जो है पहरे पे आते हैं। मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव, अतिथि देवो भव। यहाँ पे क्या हो, यहाँ पे क्या बताया गया कि सब कुछ जो है देव, देवताओं से तुलना करी गई है। अब यहाँ पे हमारे लिए माता देवतुल्य है, देवताओं से तुलना के देवता के बराबर है माता, पिता भी देवतुल्य हैं, आचार्य जो गुरु हैं जो सिखा रहे हैं आपको वो भी देवतुल्य है, अतिथि जो मेहमान आपके पास आ रहे हैं आपसे मिलने वो भी देवतुल्य हैं। ऐसा मानना चाहिए, हमको मानना चाहिए, भले ही हो ना हो, भले ही बुरा इंसान हो, बट आपको ऐसा उनको जो है इज्जत देनी चाहिए, बेसिकली कदर करनी चाहिए उनकी। ये जो है तैत्तिरीय उपनिषद के अंदर देखो ध्यान दो, वो ग्रंथों के अंदर से पढ़ रहे थे, ये जो है तैत्तिरीय उपनिषद में से लिया गया ये लाइन, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। कासा ही नापदाम हेतुरति लोभा न बुद्धिता, कथा सरित सागर के अंदर ये बात कही गई है। अधिक लोभ से बुद्धि का अंधा हो जाना किन मुसीबतों का कारण नहीं है, यानी कि ज्यादा लालच की वजह से जो है आपकी बुद्धि अंधी हो जाती है, अधिक लालच नहीं करना चाहिए। भाव यह है कि लोभ सभी प्रकार की विपत्तियों का कारण है। अगर आप ज्यादा लालच कर रहे हो तो वो जो है बहुत सारी मुसीबतें आपके जीवन में ला सकता है। अर्थात लोभ से मानव नीच कर्म में परिवर्त हो जाता है, वो बुरे कार्य करने लग जाता है। लोग, लोभ जो है सभी पाप कर्मों की जड़ है। अगर लालच नहीं है तो पाप भी नहीं होंगे। देखो बेसिकली पाप का मतलब यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देता हूँ थोड़ी सी, इसकी समझ में आएगा फिर। लोभ के कारण मानव तरह तरह के अनर्थ कर लेता है, उल्टे पुल्टे काम करता रहता है। इसीलिए बुद्धिमान व्यक्ति को लोभ त्याग देना चाहिए, उनको त्याग देना चाहिए, लोभ नहीं करना चाहिए उनके जीवन काल में। अब ये एक एग्जाम्पल के थ्रू समझता हूँ आपको। जो है आपको जरूरत है पैसे की, अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो किसी से उधारे मांग लाओ या किसी की जेब काट लाओ। तो अगर आप जो है किसी से उधारे मांग रहे हो, वापस दे सकते हो, आपका पोटेंशियल है तो ठीक है भाई उधार ले आओ। और दूसरा ऑप्शन है खटक और चोरी हो गई भैया, अब अगला भी परेशान है आप भी। तो वो लालच जो है, वो लोभ जो है आपको पाप करने पे या फिर बुरे काम करने पे मजबूर कर देता है और धीरे धीरे आप कहीं ना कहीं उसी प्रवृत्ति के अंदर ढलते चले जाते हो और आपको लगता है यार एक जेब ही तो काटनी है, मजे में निकलेगा पैसा फ्री फंड का, हमको कौन सी मेहनत करके आनी है, ना वापस देना अगले का। तो उसी चक्कर में धीरे धीरे हमारी वो प्रवृत्ति ऐसी हो जाती है कि हम फिर चोर ही बन जाते हैं। तो ऐसे ही जो है अलग-अलग जो है बोल सकते हो कि बुरे काम वाले व्यक्ति धीरे-धीरे आते हैं वो उस फील्ड के अंदर। वो पहले सोचते हैं यार ये तो कुछ भी नहीं है, हल्का सा है, मजाक है ये तो, और ऐसे करते करते वो जो है बुरे इंसान बन जाते हैं। तो इसीलिए लोभ नहीं करना चाहिए। और आजकल तो आपको सुनने को मिलता होगा पैसे के चक्कर में जो है दूसरों की हत्याएं हो जाती है, तो वो क्या है, वो सिर्फ पैसा है, वो लालच है। अब पैसा नहीं है वहाँ पे, लालच काम कर रहा है, लोभ काम कर रहा है, वो लालच जो है पैसे का, वो उनसे वो काम करवा रहा है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले पैरे पे। सत्य, प्रेम तथा अच्छाई के मार्ग की बाधाओं को पार करने का सामर्थ्य आध्यात्मिकता ही प्रदान कर सकती है। ये बात कही थी डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने, ठीक है। इसको तो आप सबको, आप सब जानते होंगे ना, इसका नाम सुनने को मिलता होगा आपको, काफी फेमस पर्सनैलिटी है। अब यहाँ पे क्या बात है, सत्य, प्रेम और अच्छा, यानी कि वो सारी चीजें हैं जो रिक्वायर्ड होती हैं, उनके मार्ग की बाधाओं को पार करने का सामर्थ्य आध्यात्मिकता, यानी कि हमारी जो है अच्छी शिक्षा जो है वही चीज़ जो है हमें ये चीज़ दे सकती है, हमें अच्छा इंसान बना सकती है, प्रेम करना सिखा सकती है, सच्चाई के रास्ते पर चलना सिखा सकती है। अनपढ़ व्यक्ति जो है, बोल सकते हो आध्यात्मिक व्यक्ति नहीं है, जो जो इन बातों को नहीं समझता, उसके लिए ये बात बेमानी है, कोई मायने उनके लिए नहीं रखती। अगला पहरा है योषितो नामनेत, छोटा सा बस दो वर्ड लिख रखे हैं, विष्णु पुराण के अंदर से लिया गया है, ये इसका जीपीएस है, ढूंढ लेना इसको जाके। चलो अर्थ समझते हैं इसका। नारियों का अपमान न करें, अर्थात नारी जगत निर्मात्री है, जगत का निर्माण इनकी मदद से हुआ है, इसके बिना सृष्टि की रचना अकल्पनीय है, इसीलिए शास्त्रों में इन्हें देवी माना गया है, पापा की परी नहीं माना गया भाई, ठीक है, देवी माना गया है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगले पहरे के अंदर जो है यत्र नार्यस नार्यस्त्रु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता है, ये जो है काफी मतलब मंत्र टाइप से ही फील आ रही है इसमें तो यार। अब यहाँ पे क्या बात कही गई है, जहां नारियों का सम्मान होता है वहां देवता निवास करते हैं, अर्थात घर में नारियों के खुश रहने पर घर के सभी सदस्य खुश होते हैं, इसके अभाव में है सभी कार्य निसफल हो जाते हैं। यानी कि बेसिकली क्या होता है, हम लोग काम करते हैं और यहाँ पे अगर घर में नारियों की इज्जत है तो आपको जो है बोल सकते हो अच्छा भोजन मिलेगा, सब कुछ अच्छा अच्छा मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर आपके घर में कदर नहीं है तो भैया फिर तो जिंदगी नर्क से बदतर हो जाती है। तो वही बात यहाँ पे कही गई है। अगला पहरा देखते हैं, करे नियम से कर्म सब धृति धर्म अनुसार, वेश स्वच्छ सुसभ्य हो यही है शिष्टाचार। भक्ति प्रकाश के अंदर से लिया गया, स्वामी सत्यानंद ने यह बात कही है। अब यहाँ पे क्या कहा गया, करे नियम से कर्म सब, जो भी नियम बनाए गए हैं, जो काम करने के, अच्छे काम करने के जो तरीके बताए गए हैं, उन्हीं तरीकों से इनको करना चाहिए, उल्टे पुल्टे तरीके शॉर्टकट नहीं ढूंढनी चाहिए। धृति धर्म अनुसार और जो भी कार्य है हमको हमारे धर्म के अनुसार जो करने हैं वो उनको जो है हमको करना चाहिए। वेश स्वच्छ सुसभ्य हो, यानी कि हमारी वेशभूषा, हमारा जो पहनावा है, हम बोल सकते हो बेसिकली अच्छे जो है साफ सुथरे रहे, यही है शिष्टाचार और यही जो है अच्छे इंसान की एक पहचान होती है। यानी कि आपको जो है कार्य है उसमें शॉर्टकट नहीं ढूंढनी है और आपको जो कार्य है वो अच्छे तरीके से दिल लगा के करना है, बेसिकली वो बात यहाँ पे कही है।
पावम, ये क्या हुआ मार्कर को, पावम च जयंती संतो नापी धमम, ये जो है महासूत्र सोम जातक से लिया गया है। यहाँ पे क्या बात है, संत जन प्राणों का त्याग कर देते हैं किंतु धर्म का त्याग नहीं करते। ये ध्यान देने की बात है, वो जो धर्म है ना उनका, उसका त्याग नहीं करते, भले उनके प्राण क्यों ना चले जाएं। अब अगले पहरे पे आते हैं, जननी जन्म भूमिश्च सर्वगादपि गरीयसी, रामायण के अंदर से है ये और ये सुनने को मिलता है हमें, इसीलिए मेरे को फीलिंग से आ गई इसमें भी मंत्रों टाइप की। चलो आगे बढ़ते हैं, इसमें व्याख्या समझते हैं इसकी। माता और मातृभूमि, यानी कि माता हमारे जो जन्म देने वाली है और मातृभूमि जो धरती माता है वो स्वर्ग से भी श्रेष्ठ है। अर्थात माता असह्य कष्टों को सहन करके मानव जीवन का सृजन करती है, यानी कि बहुत सारे कष्ट उनके जीवन में आते हैं, बहुत सारी पीड़ाएं वो सहन करती है और उसके बाद जो है जन्म देती हैं। उसी प्रकार मातृभूमि भी तरह तरह के श्रेष्ठ भोग्य पदार्थ देकर मानव जीवन को सार्थकता प्रदान करती है। यानी कि माता ने आपको जन्म दिया और मातृभूमि ने आपको जिंदा रखा, तो ये दोनों चीज़ें जरूरी है, दोनों की कदर करो। इसीलिए श्री रामचंद्र जी रामायण में माता और मातृभूमि को स्वर्ग से भी महान बताते हैं। तो ये जो है ये पैरा थोड़ा सा ध्यान रखना, एग्जाम में पूछ सकते हैं, ठीक है ना, प्रोबेबली है इसका कि इसमें क्या पूछेंगे कि जो है श्री रामचंद्र जी ने जो है स्वर्ग से महान किसे बताया, ऐसा पूछ सकते हैं, माता और मातृभूमि को बताया, ठीक है, ये ध्यान रखना, ये बात सी बस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलो। विवेक भ्रष्टा नाम भवती विनिपात सतमुख, ये जो है भर्तृहरि नीति शतक जो है दस में से लिया गया है। विवेक से रहित मनुष्य का सैकड़ों प्रकार से पतन होता है, यानी कि जो बोल सकते हो जागरूक नहीं है ना, जिसको कुछ भी नहीं, ऐसे आंख बंद करके चल रहा है, तो उसकी जो जिंदगी है उसका पतन हो जाता है। अर्थात मनुष्यों को जीवन पथ में सहसा कोई कार्य नहीं करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आज मैं भैया तुमसे इंस्पायर्ड हो गया हूँ, तुम वीडियो बना रहे हो, मैं भी बनाऊंगा और चल भैया लग गए, और उनको नहीं पता कि हमारे जीवन में इतने पैसे आ रहे हैं, भर भर के लॉटरियां बरस रही हैं, और संघर्ष वो, वो मत पूछो भाई। तो वो चीज़ें जो है देख के अब हमको तो पता है, हमको मेरे को पता है मैं ये काम कर रहा हूँ, ठीक है भैया, लेकिन जो व्यक्ति मेरे से इंस्पायर्ड हो रहा है उसको थोड़ी ना पता है कि यहाँ पे कुछ है ही नहीं, रखा ही नहीं है कुछ उसके लिए अभी के लिए, अभी के टाइम पे। तो वो चीज़ जो है यहाँ पे बता रहे हैं कि एकदम से जोश में नहीं आ जाना चाहिए कि भाई नहीं आज यूट्यूब को फोड़ देंगे, आज ही हम वन मिलियन क्रॉस करवा के आएंगे व्यूज़, ऐसा करोगे तो कुछ नहीं होने वाला और वो बर्बाद हो जाएगा। उसे सभी कार्य विवेक से करने चाहिए, सोच समझ के करने चाहिए, कुछ भी गलत सलत कदम नहीं उठाने चाहिए, क्योंकि विवेक रहित मनुष्य विपत्तियों में पड़कर जीवन को नष्ट कर लेता है, जीवन को बर्बाद कर लेता है। अब मान लो, देखो समझने की बात है, अगर कोई व्यक्ति मेरे जैसा ही काम करने की सोच रहा है, कोई आप जैसा, आप जैसे स्टूडेंट होगा या कोई और भी हो सकता है, सो उसके जीवन में क्या होगा, अब दिक्कत कहाँ आएगी। देखो मैंने पैसा फूका इस चीज़ को बनाने में, कंप्यूटर्स लेने पड़े और भी बहुत सारी चीज़ें रिक्वायर्ड रहती है बनाने के लिए एक वीडियो, तो वो चीज़ें जो है वो भी पैसा फूकेगा। अब उससे वो काम नहीं हो पाएगा। अब या फिर उसकी उम्मीद है कि भाई मैं तो एक दस, एक लाख, दो लाख, पाँच लाख रुपए ऐसे कमाऊंगा महीने के, तो लेकिन ऐसा होगा नहीं। अब ऐसा होगा नहीं तो क्या होगा, वो उन कंप्यूटर को ये तो कबाड़ डब्बा है, इसमें कुछ नहीं कमाया जाता, फुद्दू बना रहे हैं, और वो डिब्बा बर्बाद, पैसा बर्बाद। तो अगर वो सोच समझ के स्टेप लेता, पहले ढूंढता कि भैया गलती कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं ऐसे बेफालतू में किसी ने जो है मेरे को मोटिवेट कर दिया और मैं पहुंच गया यहाँ पे वीडियो बनाने, तो ऐसा कर रहे हो तो भैया सोच समझ के अपने कार्य, अपना जो है फैसला लेना चाहिए, क्योंकि आपकी ज़िंदगी उससे काफ़ी जो है बदल सकती है, बर्बाद भी हो सकती हो, आबाद भी हो सकते हो, वो डिपेंड करता है भाई काम कैसा कर रहे हो, ठीक है, लेकिन सोच समझ के करना। चलो अगला देखते हैं, बिनु सत्संग विवेक ना हुई, यानी कि बिना सत्संग, बिना जो है बोल सकते हो भगवान का नाम लिए विवेक नहीं आता, ज्ञान की प्राप्ति नहीं होती। रामचरितमानस के अंदर ये बात कही गई है, जैसे शीतल सलील से सूची शीतल हो अंग, सूची शीतल मन को करे, ऐसे संत सुसंग। ये भक्ति प्रकाश के अंदर स्वामी सत्यानंद ने ये बात कही है। अब ये मेरे को इसका ज़्यादा मतलब पता नहीं है, सो इग्नोर this, simple सी बात है ना। देखो नहीं पता तो भाई नहीं पता, अभी एग्जाम में तो आने नहीं वाली, ठीक है। ये जो है इन्होंने व्याख्या नहीं दी इसके अंदर। सो अब बेसिकली थोड़ा बहुत आइडिया मैं बता सकता हूँ कि इसके अंदर क्या जो है बात हो रही है। जैसे शीतल सलील से सूची शीतल हो अंग, जैसे कि बोल सकते हैं यहाँ पे सलील का मतलब I think तो पानी या कुछ ऐसा वर्ड इस्तेमाल हुआ है इसके लिए। तो बेसिकली जो है ऐसी कोई पदार्थ है जिससे जो है हम खुश हो सकते हैं, तो उसी चीज़ के ऊपर ये बात हो रही है कि सूची शीतल मन को करे, हमें जो है अपने मन को उस चीज़ से शांत कर लेना चाहिए, ऐसे संत सुसंग और ऐसे ही संत। मतलब ये यहाँ पे कहीं ना कहीं प्रोबेबिलिटी ऐसी है कि कोई व्यक्ति अगर गुस्सा कर रहा है तो उसको जो है गुस्से को शांत कर लेना चाहिए और वही व्यक्ति अच्छा होता है, ऐसी सी कोई बात है यहाँ पे। मतलब क्या होता है एक्चुअल में, यहाँ पे जो बात लिखी होती है ना वो तो ठीक है जो भी लिख रखा है इन्होंने, बट उसके बिहाइंड द सीन जो बात कहने की कोशिश होती है वो अलग ही होती है। तो वही मतलब ऐसा ऐसा कुछ बात है, अपने आप को शांत रखने की बात यहाँ पे कही जा रही है। सवे सवे कर्मण्यभीरत कर्मण्यभीरत संसिद्धि लभते नर, भगवत गीता के अंदर से लिया गया है, अठारहवां अध्याय पैंतालीसवां श्लोक, ठीक है। चलो देखते हैं इसके अंदर क्या है। अपने अपने उचित कर्म में लगा हुआ मानव सिद्धि को प्राप्त कर लेता है, यानी कि जो व्यक्ति अपने काम में लगा हुआ है वो सिद्धि को, सिद्धि को मतलब है कि उनका जो लक्ष्य है उसको प्राप्त कर लेता है। अर्थात मानव के लिए सभी कर्म श्रेष्ठ हैं। कर्म कभी छोटा बड़ा नहीं होता कि आपका छोटा काम है मेरा बड़ा काम है, भाई काम सबका बराबर है। अब ये देखो तुम, अगर आप एक अच्छी नौकरी कर रहे हो जिसमें आपको चालीस हजार रुपये मिल रहे हैं और मैं जाके कहीं दुकान पे बैठा हूँ और मेरे को पचास हज़ार मिल रहे हैं, फिर भी मैं क्या कहलाऊंगा, मैं तो दुकानदार और तुम बढ़िया नौकरी कर रहे हो भाई, तुम अच्छे इंसान हो तो तुम ज़्यादा कमा रहे हो। ऐसा नहीं होता एक्चुअल में। तो यहाँ पे यही बात यहाँ पे कही गई है कि कोई भी कर्म, हम काम भले ही कैसा भी कर रहे हो बट वो छोटा बड़ा नहीं होता, हर कहीं पे पैसा होता है, हर कहीं पे इज्जत होती है उस चीज़ की, अलग अलग पर्सपेक्टिव में हो सकती है बट इज्जत होती है। भले ही आप गैंगस्टर क्यों ना हो, उसकी भी गैंगस्टरों के बीच में इज्जत रही होगी, है ना। तो अलग अलग जगह पे अलग अलग कार्य मैटर करते हैं, कोई काम छोटा बड़ा नहीं होता। यथास्थिति वर्तमान में निष्ठापूर्वक अपने काम को करते रहना चाहिए, हमें हमारा काम जो है, अच्छा कार्य जो है उसको करते रहना चाहिए, क्योंकि शास्त्र विहित कर्म करने से मानव को सफलता प्राप्त होती है। और तभी जो है उस कार्य को लगातार करते जा रहे हो, करते जा रहे हो तो आपको सफलता अवश्य प्राप्त हो जाएगी। और उसी के चक्कर में मैं भी यूट्यूब पर लगा हुआ हूँ भाई, वीडियो बनाए जा रहा हूँ, बनाए जा रहा हूँ, कभी तो सफलता मिल ही जाएगी। चलो भैया ठीक है, मोटिवेट हो चुके हैं हम काफ़ी सारे इससे। अब इस चैप्टर में से ये उम्मीद लगा के मत बैठ जाना कि पेपर में बहुत सारा आएगा, मेरे को नहीं लग रहा कुछ आएगा इसमें से ठीक ठाक, बट हाँ अगर आपको देखना है क्या आएगा क्या नहीं आएगा तो मेरी जो है प्लेलिस्ट के अंदर जाके देख लेना। वो प्लेलिस्ट के अंदर जो है आपको अभ्यास के प्रश्न उत्तरों में भी वैसे तो मैं बता देता हूँ, अगर अभ्यास वालों में से कुछ आना होता है, इंपॉर्टेंट होता है तो वहीं पर मैं बता देता हूँ। लेकिन उसके अलावा भी अगर कोई क्वेश्चन होगा, एड ऑन होगा तो मैं बता दूंगा आपको। प्लेलिस्ट के अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो मिलेगी आपको, पूरी बुक की एक वीडियो मिलेगी, तो उसको चेकआउट कर लेना। तो अभी नहीं है बट वो बुक खत्म होने तक मैं बना दूंगा, अगर आप इंस्टेंटली वीडियो देख रहे हो तो तब उनके लिए बता रहा हूँ, ठीक है। लेकिन अगर बाद में देख रहे हो दो चार महीने बाद में तो आपको मिल ही जाएगी वो गारंटीड। चलो वीडियो खत्म करते हैं। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से लेके ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की video, Hindi medium English medium दोनों में होने वाली है। तो सब्सक्राइब करो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई भी अपडेट आए आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।